Good afternoon students, YouTube channel India old age में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में जो बादामी के चालुक्य शासक हैं उनमें विक्रमादित्य प्रथम के बारे में हम जानकारी प्राप्त करेंगे। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, हमने चालुक्यों के बारे में हम आपको पहले वीडियो दिखाया था और जो बादामी के चालुक्य शासक हैं जिनमें जो प्रारंभिक चार शासक हैं पुलकेशिन सेकंड तक के शासकों के बारे में हमने आपको अच्छे से पढ़ाया था। एक बार फिर से देख लीजिएगा, थोड़ा सा मैं आपको रिवीजन करवा देती हूँ। देखिएगा, जो चालुक्य राजवंश है दक्षिण भारत का एक महत्वपूर्ण राजवंश था जो कर्नाटक, महाराष्ट्र, गोवा वगैरह इधर अपना शासन कर रहा था, ठीक है। और इनमें चालुक्यों में जो प्रारंभिक शासक थे, जैसे जो रणराग था जिसका बेटा पुलकेशिन प्रथम था, वो क्या करता है कि जो रणराग है ये सामंतों के अधीन था। उसके बाद पुलकेशिन प्रथम आता है जो बादामी के चालुक्य वंश की स्थापना करता है, ठीक है। अब देखिएगा चालुक्य शासक हैं ये भी तीन, मतलब इसके भी तीन शाखाएं थी इस राजवंश के भी, कौन कौन सी थी जिनके बारे में हम पढ़ेंगे। देखिएगा, सबसे पहली शाखा थी बादामी या वातापी के चालुक्य। इनकी राजधानी बादामी और वातापी रही, इस कारण इन इनको बादामी और वातापी के चालुक्य कहा गया और इनका जो संस्थापक है वो पुलकेशिन प्रथम था, ठीक है। फिर आता है आपका वेंगी के चालुक्य, और वेंगी के चालुक्य पूर्वी चालुक्य कहलाए थे। और यहाँ पर जो पुलकेशिन सेकंड है उसका बेटा विष्णु वर्धन होता है, वो यहाँ पर वेंगी के चालुक्य वंश की स्थापना करता है। और फिर आपका आता है कल्याणी के चालुक्य, ये पश्चिमी चालुक्य कहलाई थे, ठीक है। अब जो प्रारंभिक जो शाखा थी बादामी के चालुक्य थे, इनके जो प्रारंभिक शासक हैं पुलकेशिन प्रथम है, फिर उसका बेटा आपका कीर्तिवर्मन प्रथम आया था। कीर्तिवर्मन प्रथम और मंगलेश ये दोनों ही पुलकेशिन फर्स्ट के बेटे थे, लेकिन कीर्तिवर्मन प्रथम शासक बनता है। और जब कीर्तिवर्मन प्रथम की मृत्यु होती है तो उसके तीन अल्पवयस्क पुत्र होते हैं, जिनमें सबसे बड़ा पुलकेशिन सेकंड होता है जो शासक नहीं बन पाता है अल्पवयस्क होने के कारण, तो उसका चाचा मंगलेश शासक बन जाता है। और फिर क्या होता है कि मंगलेश और पुलकेशिन सेकंड के मध्य युद्ध होता है, मंगलेश मारा जाता है और 610 ईस्वी में यह आपका जो पुलकेशिन सेकंड है ये शासक बनता है। पुलकेशिन सेकंड है ये बादामी के चालुक्य शासकों में सर्वाधिक शक्तिशाली शासक होता है, जो उत्तर के महान सर्वाधिक शक्तिशाली शासक वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन को हराता है, दक्षिणापथेश्वर की उपाधि धारण करता है। और फिर पल्लवों के जो दक्षिण में जो पल्लव शासक राजवंश शासन कर रहा था उसके शासक महेंद्र सिंह वर्मन प्रथम को हराता है और उसके बेटे नरसिंह वर्मन प्रथम से ये हारता है और छः सौ बयालीस तैंतालीस ईस्वी के लगभग इसकी मृत्यु हो जाती है। उसके बाद क्या होता है कि ये जो नरसिंहवर्मन प्रथम है ये है इनको मतलब जो बादामी के चालुक्य शासक हैं इनको ये हरा देता है और इनकी राजधानी वातापी पे अधिकार कर लेता है और वातापी गोंड की उपाधि धारण करता है। और फिर क्या होता है कि यहीं से पल्लव चालुक्य संघर्ष प्रारंभ होता है। तो हम कह सकते हैं कि जो पुलकेशिन सेकंड है इसके काल से पल्लव चालुक्य संघर्ष प्रारंभ होता है, जो 200 वर्षों तक चलता रहता है। कभी पल्लवों की जी, जीत होती है तो कभी चालुक्यों की जीत होती है, ठीक है। अब क्या होता है कि जो नरसिंहवर्मन प्रथम है उसने वहाँ पर अधिकार कर लिया था, ठीक है। और ये मतलब 642 से 655 ईस्वी तक चालुक्यों की राजगद्दी पे कोई नहीं होता और वैसे देखें तो पल्लवों का वहाँ पे अधिकार होता है। लेकिन क्या होता है कि 655 ईस्वी में अब विक्रमादित्य प्रथम राजगद्दी पर बैठता है, जो पुलकेशिन सेकंड का पुत्र होता है, और अपने खोए हुए प्रदेशों को फिर से वह पल्लवों से हासिल करता है। और इस टाइम पे क्या हो रहा था कि भाई जो चालुक्य राजवंश है उसमें एकदम से अस्थिरता छाई हुई थी और वहाँ उस, उनके जो भी सामंत लोग थे, जहाँ पे इसने कीर्तिवर्मन प्रथम ने, पुलकेशिन सेकंड ने अपने अपने सामंतों को जहाँ पर अपने विजित क्षेत्रों में नियुक्त कर रखा था वो भी स्वतंत्र हो जाते हैं और सारे के सारे राजा बन बैठते हैं। तो जो पुल ये आपका विक्रमादित्य फर्स्ट है, इसके सामने सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये थी कि उसके दो भाई भी थे, आदित्य वर्मा और चंद्रादित्य, हाँ ये, और एक पल्लव नरेश नरसिंहवर्मन प्रथम। इन तीनों, ये तीनों हैं, ये इसके विरोधी थे। इन तीनों को हराना इसकी सबसे बड़ी समस्या थी और ये हराता है इनको और राजा भी बनता है, अपने साम्राज्य का ये विस्तार भी करता है, ठीक है। अब देखिए जो पुलकेशिन सेकंड का पुत्र होता है विक्रमादित्य फर्स्ट, और पुलकेशिन सेकंड के समय तो बादामी सहित कुछ अन्य दक्षिणी प्रांतों की बागडोर पल्लवों के हाथों में रही थी। 642 से 655 ईस्वी तक चालुक्यों की राजगद्दी राजगद्दी है वो खाली रहती है, ठीक है। और 655 ईस्वी में विक्रमादित्य फर्स्ट राजगद्दी पर बैठता है और उसने बादामी के चालुक्यों के शत्रुओं द्वारा विजित कई अन्य क्षेत्रों को भी पुनः अपने साम्राज्य में मिलाया और इसने छह सौ इक्यासी ईस्वी तक शासन किया था। तो 655 से छह सौ इक्यासी ईस्वी तक विक्रमादित्य फर्स्ट ने शासन किया था। तो इन्हीं सब बातों के बारे में हम आपको अच्छे से सीक्वेंस से पढ़ाएंगे और हमने नोट्स तैयार किए हैं जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो देखिएगा, चालुक्य वंश के शासक विक्रमादित्य प्रथम का इतिहास। देखिएगा पुलकेशिन सेकंड, तो हमने जो बताया था ना आपको पुलकेशिन सेकंड, ये कौन था? कीर्तिवर्मन प्रथम का बड़ा ही बड़ा पुत्र था ये। ये 610 ईस्वी से 642 ईस्वी तक शासक रहता है, चालुक्यों की राजगद्दी पे ये रहता है। अब क्या होता है कि इसकी पराजय, तो इसको किसने पराजित किया था? पल्लव शासक नरसिंहवर्मन फर्स्ट ने, ठीक है, 642 ईस्वी में।
तो पुलकेशी सेकंड की पराजय तथा मृत्यु के फलस्वरूप चालुक्य राज्य में पुनः अव्यवस्था की स्थिति उत्पन्न हो गई थी, ठीक है। स्वतंत्र होने वालों में सर्वप्रथम उल्लेख लाट प्रदेश के सामंत शासक विजयराज का किया जा सकता है। वह चालुक्य वंश का ही था तथा पुलकेशिन द्वारा लाट का शासक नियुक्त किया गया था। तो जो ये विजयराज है ये चालुक्य वंश का ही था और इसको पुलकेशिन सेकंड ने लाट प्रदेश को जीतकर वहां पर इसको उपराजा बनाया था, अर्थात ये इसके अधीन एक सामंत था जो कि उसकी मृत्यु के बाद अब स्वतंत्र हो जाता है। उसने 643 ईस्वी में कैरा दान पत्र जारी किया। किसने? विजयराज ने। इस लेख में चालुक्य सम्राट का कोई उल्लेख नहीं मिलता तथा कलचुरी संवत का प्रयोग हुआ है। तो कलचुरी संवत, तो ये जो आपका कलचुरी संवत है इसकी स्थापना दो सौ अड़तालीस उनचास ईस्वी में आ, मतलब जो पश्चिमी भारत के अधीन कोई शासक था ईश्वर सेन, उसके द्वारा की गई थी और कलचुरियों ने इस संवत को आश्रय दिया था। और अब क्वेश्चन आ रहा होगा कलचुरी कौन थे, तो ये एक कलचुरी राजवंश था जो कर्नाटक में अपना शासन करते थे, ठीक है। इसी प्रकार सेंद्रक राजकुमार पृथ्वी वल्लभ निकुंभ निकुंभल शक्ति ने भी अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। सेंद्र कीर्तिवर्मन फर्स्ट के समय का ही चालुक्यों का कोई स्वामी भक्त था। तो हम कह सकते हैं कि भाई इस समय क्या था कि जो चालुक्य राजवंश है वह कमजोर था, कोई राजा नहीं था, तो मतलब जो सारे आस पड़ोसी हैं जो पहले पुलकेशिन सेकंड के समय में दबे पड़े थे, अब वो क्या धीरे धीरे अपनी गर्दन उठ, उठाते हैं और वो सोचते हैं कि हम चालुक्यों पे अधिकार कर लें, ठीक है। इन्हीं सबसे टक्कर लेनी थी किसको? विक्रमादित्य को। किंतु बदली हुई परिस्थिति का लाभ उन्होंने भी उठाया। किन्होंने? मतलब जो सामंत लोग थे इन्होंने भी अब इस परिस्थिति का लाभ उठाया और बादामी पर चालू पल्लवों का अधिकार हो गया तथा सामंतों ने अपनी स्वतंत्रता घोषित कर दी। अब देखिएगा कितनी विपरीत कंडीशन हो गई है यहाँ पर। जो पल्लव लोग थे जिनको चालुक्यों ने पराजित किया था वो भी अब पल्लवों पल्लव हैं, वो चालुक्य बादामी पे अधिकार कर लेते हैं। और किसके टाइम में? नरसिंहवर्मन प्रथम के काल में। और होता क्या है, जो सामंत हैं वो भी अब स्वतंत्र अपनी स्वतंत्रता घोषित कर देते हैं। स्वयं पुलकेशिन के दो बेटे थे, आदित्य वर्मा तथा चंद्रादित्य, जो वाइसराय के रूप में शासन कर रहे थे। उन्होंने भी अपने लिए स्वतंत्र राज्य स्थापित करने का प्रयास किया। यह अव्यवस्था की स्थिति छह सौ बयालीस तैंतालीस से पचपन ईस्वी तक बनी रही।
अब देखिएगा 655 ईस्वी में पुलकेशन के एक शक्तिशाली पुत्र विक्रमादित्य प्रथम ने अपने नाना गंग नरेश दुर्विनीत की सहायता से अपने पैतृक राज्य पर फिर से अधिकार कर शांति और व्यवस्था स्थापित करने में सफलता प्राप्त की। उसने पल्लव नरेश नरसिंहवर्मन को हराया और अपनी और अपनी राजधानी से बाहर भगा दिया। ठीक है, मतलब वातापी से इसने नरसिंहवर्मन प्रथम को बाहर कर दिया। इसके बाद उसने अपने विद्रोही भाइयों एवं सामंतों को पराजित किया और अपने नियंत्रण में किया। विक्रमादित्य की इस प्रारंभिक सफलता का संकेत उसके शासनकाल के तीसरे वर्ष में अंकित कर्नूल लेख में मिलता है। अब देखिएगा जो प्राचीन कालीन जो भी शासक हुए हैं उनके बारे में हमें कैसे पता चलता है, वो अपना कोई न कोई लेख लिखवा देते थे, कोई न कोई प्रशस्ति वो अपनी लिखवा देते थे जो हमें जो स्रोतों के रूप में मिलती है। इसी प्रकार से क्या है कि जो विक्रमादित्य ने भी कर्नूल लेख में लिखवाया था अपनी विजयों के बारे में, अपनी सफलताओं के बारे में। कर्नूल लेख के अनुसार उसके आ, उसके अपने पिता की उस राजलक्ष्मी को पुनः प्राप्त किया जिसे तीन राजाओं ने छिपा लिया था। तो ये जो तीन राजा थे ये कौन थे? ये थे इसके दो तो भाई आदित्य वर्मा, चंद्रादित्य और एक था पल्लव नरेश नरसिंहवर्मन प्रथम। ठीक है, यह भी बताया गया कि उसने मंदिरों तथा ब्राह्मणों को पहले से मिले हुए दानों जिन्हें तीन राजाओं के समय में निरस्त कर दिया गया था, ठीक है, पुनः प्रतिष्ठित किया और प्रत्येक जिले के राजाओं को जीतकर पुनः अपने वंश लक्ष्मी को प्राप्त कर लिया तथा परमेश्वर की उपाधि ग्रहण की। तो इसने क्या किया कि जो मंदिर थे, जो ब्राह्मण लोग थे, जो पहले के जिनको अधिकार दिए गए थे, जिनको इन मतलब लूट लिया था इन पल्लवों ने, अब उनको ये फिर से दिलवाता है और परमेश्वर की उपाधि धारण करता है। परमेश्वर की उपाधि धारण उसने भी की थी, किसने? पुलकेशिन सेकंड ने। ठीक है, यद्यपि उसके विजयों का क्रमबद्ध विवरण तो हमें नहीं मिलता, लेकिन उसके लेखों की प्राप्ति स्थानों से स्पष्ट हो जाता है कि उसने नेल्लोर, बेलारी, अनंतपुर तथा कडप्पा जिलों के ऊपर जो अराजकता के दौर में चालुक्य साम्राज्य से बाहर निकल गए थे, पुनः अपना अधिकार सुदृढ़ कर लिया। इन सभी स्थानों से विक्रमादित्य के लेख मिलते हैं। इस प्रकार अपने संपूर्ण राज्य में एकता स्थापित करने के बाद उसने अपने आप को सम्राट घोषित किया। ठीक है, उसके इस कार्य में उसका छोटा भाई था जयसिंह वर्मन, उसने उसकी सहायता की थी। अतः शासक होने के बाद उसने उसे लाट प्रदेश जो दक्षिणी गुजरात में था का वायसराय बना दिया था। किसको? जयसिंह वर्मन को लाट प्रदेश का वायसराय बना दिया था। राजधानी में अपनी स्थिति सुदृढ़ कर लेने के बाद विक्रमादित्य ने पल्लव राज्य पर आक्रमण किया। अब ये जो आपका है विक्रमादित्य फर्स्ट, ये क्या करता है कि पहले तो अपना जो अंदर जो सामंत लोग हैं, अपने भाइयों के विद्रोह हैं, इन सबको ये निपटाता है और शांति व्यवस्था स्थापित करता है। और उसके बाद ये क्या करता है कि पल्लव राज्य पर आक्रमण करने के लिए आगे बढ़ता है। अब देखिएगा जब पुलकेशिन सेकंड के समय में जो चालुक्य पल्लव संघर्ष प्रारंभ हुआ था, उस समय तो जो शासक था वह था महेंद्र सिंहवर्मन प्रथम, फिर उसका बेटा था नरसिंहवर्मन प्रथम। अब क्या होता है कि विक्रमादित्य के समय में पल्लव चालुक्य संघर्ष होता है, इस टाइम पे कौन शासक होता है, इन्हीं सब बातों के बारे में हम अभी पढ़ेंगे। तो देखिएगा, इस संघर्ष का विवरण कई लेखों में मिलता है। गुजरात के चालुक्य शासक धराश्रय जयसिंहवर्मन के नौसारी ताम्रपत्र में कहा गया है कि विक्रमादित्य ने अपने पराक्रम से पल्लव राजवंश को जीता था। विक्रमादित्य की पल्लवों के ऊपर विजय का अपेक्षाकृत स्पष्ट विवरण उरियूर विजय स्कंधावार से निर्गत किए गए गढ़वाल ताम्रपत्रों से प्राप्त होता है। इनमें चार श्लोक कहे गए हैं और इन चार जो श्लोक हैं इनके अंतर्गत पल्लवों के विरुद्ध उसकी सफलता का उल्लेख मिलता है। तो ये चार जो श्लोक हैं इनमें चालुक्यों की विजय के बारे में बताया गया है। देखिएगा, प्रथम श्लोक के अनुसार उसने नरसिंह की सेनाओं का मान मर्दन किया। ठीक है, नरसिंहवर्मन की जो सेनाएं हैं उनको हराया, महेंद्र के शौर्य का विनाश किया तथा ईश्वर को अपने अधीन कर लिया। इससे सूचित होता है कि विक्रमादित्य का तीन पल्लव राजाओं, कौन कौन से तीन पल्लव राजा? नरसिंहवर्मन प्रथम जो महेंद्र सिंहवर्मन प्रथम का बेटा था, और महेंद्र वर्मन सेकंड और परमेश्वर वर्मन प्रथम। तो नरसिंहवर्मन प्रथम, महेंद्र वर्मन द्वितीय और परमेश्वर वर्मन प्रथम, ये इनसे संघर्ष हुआ था विक्रमादित्य का, जो एक चालुक्य शासक था। ठीक है, दूसरे श्लोक के अनुसार लक्ष्मी के श्री वल्लभ ने दक्षिण की देवी के बलपूर्वक ग्रहण तथा कांची पर अधिकार करके अपना नाम और सार्थक कर दिया। यह नगरी देवी की मेखला के समान थी। तीसरे श्लोक में कहा गया कि इस रण रसिक ने राजमल की उपाधि उचित ही धारण की थी, क्योंकि इसने महामल अर्थात नरसिंहवर्मन के वंश को समाप्त कर दिया था। तो हमने नरसिंहवर्मन प्रथम के समय में जो हमने आपको पुलकेशिन सेकंड के समय पल्लव चालुक्य संघर्ष बताया था, उस समय हमने आपको यह भी बताया था कि जो नह जो नरसिंहवर्मन प्रथम है इसको ये आपका इसको महामल भी कहा गया है, क्योंकि इसने मामल्लपुरम नामक शहर की स्थापना की थी, जिसे महाबलीपुरम भी कहा गया है। ठीक है ना। चौथे श्लोक में वर्णित है कि उसने परीक्षा और प्राकार से सुरक्षित तथा दुर्लभ्य कांची पर अपना अधिकार कर लिया था। अब ये कांची क्या था? यह था आपका पल्लवों की राजधानी था कांची, तो इस पर अधिकार कर लेता है आपका विक्रमादित्य।
ऐसा प्रतीत होता है कि विक्रमादित्य को नरसिंहवर्मन के विरुद्ध जो सफलता मिली वह उस समय की है जब वह राजा नहीं बना था। राजा होने के बाद पल्लव राज्य का उसका जो पहला आक्रमण था वह महेन्द्रवर्मन द्वितीय के काल में ही हुआ था। उसने पल्लव नरेश महेन्द्रवर्मन द्वितीय को मैसूर में पराजित किया, ठीक है। तो जो विक्रमादित्य है इसने पल्लव नरेश महेन्द्रवर्मन द्वितीय को मैसूर में पराजित किया और पल्लव शासक की यहाँ पे मृत्यु हो जाती है और उसका जो उत्तराधिकारी है वह परमेश्वरवर्मन हुआ था। तो नरसिंहवर्मन, देखिए सबसे पहले था महेंद्र वर्मन, फिर नरसिंहवर्मन और नरसिंहवर्मन के बाद आता है आपका ये महेंद्रवर्मन द्वितीय और इसके बाद आता है परमेश्वरवर्मन, ठीक है। तो जो आपका महेंद्र से महेंद्रवर्मन सेकंड है ये और परमेश्वरवर्मन है ये, ये आपके विक्रमादित्य फर्स्ट के समकालीन पल्लव शासक थे। तो उस जो आपका ये परमेश्वर वर्मन है इसके शासन के प्रारंभिक वर्षों में विक्रमादित्य ने पल्लव राज्य पर चढ़ाई की तथा वह विजय करता हुआ कांची के समीप जा पहुंचा। गढ़वाल लेख से पता चलता है कि उसने चोलों के साथ साथ पांडे, केरल के राजाओं को भी जीत लिया था। तो देखिएगा जो ये आपके पल्लव शासक हैं ये दक्षिण में थे ही थे और इनके अलावा दक्षिण में जो और अन्य जो राजवंश थे वो जैसे कि चोल, चेर, पांडे ये भी थे और केरल के राजा भी थे, इनको भी ये जीत लेता है। केंदूर ताम्रपत्र में कहा गया है कि विक्रमादित्य ने उस कांचीपति का मस्तक अपने चरण कमलों में झुकाया जिसने कभी किसी के आगे अपना मस्तक नहीं झुकाया था और जो तीनों समुद्रों से घिरी हुई पृथ्वी का स्वामी था। कांची के अलावा उसे पांडे, चोल, केरल, कलब्र आदि की विजय का भी श्रेय प्रदान किया गया है। इस प्रकार यह स्पष्ट है कि विक्रमादित्य ने कुछ समय के लिए पल्लवों की राजधानी कांची के ऊपर अपना अधिकार कर लिया था। पल्लव नरेश अपनी राजधानी छोड़कर भागा तथा विक्रमादित्य ने कावेरी नदी के तट तक उसका पीछा किया। कांची के ऊपर चालुक्यों का थोड़े समय के लिए अधिकार हो गया। एक और जहां चालुक्य लेखों में विक्रमादित्य के कांची पर अधिकार का विवरण मिलता, वहीं दूसरी ओर पल्लव लेख परमेश्वरवर्मन की सेनाओं द्वारा विक्रमादित्य को पराजित किए जाने तथा उसकी राजधानी को लूटने का दावा भी करते हैं वो लोग, ठीक है। मतलब जो चालुक्यों के लेख हैं वो तो चालुक्यों की विजय बता रहे हैं, पल्लवों के लेख हैं वो पल्लवों की विजय बता रहे हैं। तो ऐसा प्रतीत होता है कि प्रारंभिक युद्धों में परमेश्वरवर्मन को पराजय उठानी पड़ी, किंतु वह निराश नहीं हुआ। राजधानी से बाहर रहते हुए उसने अपनी सैनिक शक्ति मजबूत की तथा चालुक्यों के विरुद्ध दो दोरफा <clears throat> अर्थात दो कार्यवाही उसने की थी एक ही एक ही साथ।
तो देखिएगा, विक्रमादित्य का ध्यान हटाने के उद्देश्य से उसने एक सेना उसकी राजधानी वातापी नगर पर आक्रमण करने के लिए भेजी। इस सेना का नेतृत्व उसका सेनापति शिरुतोंडर ने किया। पल्लव सेना ने वातापी नगर में अव्यवस्था फैला दी। यद्यपि विक्रमादित्य के पुत्र विनयादित्य और पौत्र विजयादित्य अपनी राजधानी को बचाने में तो सफल हुए, तथापि पल्लव सैनिक अपने साथ खूब सारा धन धान है वो लूट कर ले गए थे। इधर परमेश्वर वर्मन ने भी विक्रमादित्य को पेरुवलनूर में पराजित किया। ठीक है, पल्लव लेख उसकी सफलता का उल्लेख करते हैं। कोरम दानपत्र के अनुसार परमेश्वर वर्मा ने विक्रमादित्य को, जिसके साथ लाखों सैनिक थे, मात्र अकेले एक जर्जर वस्त्र पहने युद्ध क्षेत्र से भागने को विवश कर दिया। ठीक है, उत्तरकालीन लेखों में भी परमेश्वर वर्मा की विक्रमादित्य के विरुद्ध सफलता तथा वातापी को लूटे जाने का विवरण दिया गया है। लेखों के अलावा बारहवीं शताब्दी की तमिल रचना पेरियम पुराणम में भी पल्लव सेना द्वारा वातापी पर किए गए आक्रमण तथा उसकी लूट का उल्लेख है। इससे निष्कर्ष निकलता है कि परमेश्वर वर्मन की प्रतिशोधात्मक कार्यवाही से विक्रमादित्य की स्थिति संकटपूर्ण हो गई तथा वह पल्लव राज्य को छोड़कर अपनी राजधानी वातापी वापस लौटने का लौटने को बाध्य हुआ। इस पल्लव चालुक्य संघर्ष से किसी भी पक्ष को कोई भी लाभ नहीं हुआ। यदि विक्रमादित्य तमिल प्रदेश पर अधिकार करने में असफल रहा तो परमेश्वर वर्मा को भी वातापी में कोई सफलता नहीं मिल पाई। इसके बाद 50 वर्षों तक पल्लव चालुक्य संघर्ष रुका रहा। ठीक है, इस प्रकार विक्रमादित्य है वह एक शक्तिशाली राजा था। लेखों में उसे सत्याश्रय, महाराजाधिराज, परमेश्वर, श्री पृथ्वी वल्लभ, अनिवारित, राजमल जैसी उपाधियां प्रदान की गई हैं और इनसे उसकी महानता भी सूचित होती है। तो देखिएगा, ये जो युद्ध हुए थे पल्लव चालुक्य संघर्ष, इसमें ऐसा पता चलता है कि भाई हम लोग लास्ट में यही निष्कर्ष निकालते हैं कि अंत में जो पल्लव हैं वो विजयी रहे होंगे। ठीक है, क्योंकि इनका पक्ष ज़्यादा मजबूत दिख रहा है। और देखिएगा, जो पुलकेशिन सेकंड है उसने भी पल्लवों को हराया था और ये पल्लवों से हारता भी है खुद भी। और इसी प्रकार से जो ये विक्रमादित्य ये भी स्टार्टिंग में पल्लवों को हराता है और एंड में हारता है। इस प्रकार से ये युद्ध 200 वर्षों तक पल्लव चालुक्य संघर्ष से चलता रहा। कभी चालुक्य जीतते हैं तो कभी पल्लव जीतते हैं। ठीक है, तो इसी प्रकार से हम आगे के वीडियो में जो बादामी के चालुक्य शासक हैं, जो बचे हुए शासक हैं, उनके बारे में और भी पढ़ाएंगे। और देखिएगा, हमारे वीडियोस हैं वो एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, तो वीडियोज़ को आप बार बार देखें, लाइक करें, शेयर करें, हमारे YouTube channel India old age को सब्सक्राइब करें। हमारा वीडियो हमारा वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।